Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, चार और पाँच नवंबर को आपका वीडियो वीपीडीओ का जो एग्ज़ाम है दिसंबर, वो कंफर्म हो चुका है और काफ़ी लोग इस एग्ज़ाम में अपीयर होंगे। बहुत बड़ी भर्ती है ये। और दूसरा देखिए, अगर चार पाँच नवंबर को वीडियो वीपीडीओ का जो एग्ज़ाम है ग्रेजुएट लेवल का, तो आज का जो ये यहाँ पे वीडियो होने वाला है, इसमें हम देखेंगे लास्ट टाइम 2018 में जो वीडियो वीपीडीओ का पेपर आया था वो किस प्रकार का आया था। अब ये तो सभी को मिल गया होगा, सबको पता भी होगा पेपर किस तरीके का था और कैसा था। बट यहाँ पे मैं कुछ आपको इससे संबंधित महत्वपूर्ण की पॉइंट बताने वाला हूँ, कुछ कनेक्शन है यहाँ पे बताएंगे जो आपके एग्जाम में काम आ सकते हैं चार और पाँच को, ठीक है। तो यूके ट्रिपल एस सी का जो पैटर्न है वो आप समझ गए। जिन लोगों ने थर्टी फर्स्ट वाला एग्जाम दिया होगा कनिष्ठ सहायक का, उनको बहुत ज़्यादा यहाँ पे पता चल गया होगा किस तरह से क्वेश्चन बनाता है आयोग, ठीक है। आपने कितनी अच्छी स्टडी कर ली, अगर आपका दिन नहीं होगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो यानी कि मैं हमेशा बोलता हूँ उत्तराखंड में ग्रुप सी का एग्ज़ाम मतलब नाइन्टी परसेंट आपका वर्क हार्ड है, टेन परसेंट ऑब्वियसली इसमें आपका वो गुड लक काम करता है, ओके। तो चलिए देखेंगे हम जो लास्ट ईयर का पेपर हुआ था 2018 का। और देखिए हमारी वेबसाइट को आप फॉलो कर सकते हैं हिमवंत यूके डॉट कॉम, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। तो इसमें आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिलते हैं हिंदी की, उत्तराखंड वगैरह की। और साथ ही दोस्तों आज आपके लिए हमारे एप्लीकेशन के स्टोर पे लॉन्च हो गया है वीडियो वीपीडीओ के लिए special 11 group C full length practice set, ठीक है। इससे पहले हमने आपको दिया था, देखिए इससे पहले आपको मिला था 50 group C full length practice set. अब जो ये वीडियो वीपीडीओ वाले प्रैक्टिस सेट हमने लॉन्च किए हैं अभी, ये आपको 21 नवंबर से पेपर मिलने प्रारंभ होंगे। रोज़ आपको 10 बजे एक पेपर दिया जाएगा अगले 11 दिनों तक, यानी कि 1 दिसंबर तक ये बैच चलेगा, ठीक है, 21 नवंबर से 1 दिसंबर तक। और इस वाले पेपर को वही लोग फॉलो करेंगे जिन्होंने 50 ग्रुप सी प्रैक्टिस पेपर्स पहले करे हुए हैं, नहीं तो बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि जो ये 11 पेपर होने वाले हैं वीडियो वीपीडीओ वाले, इनको मैं थोड़ा मॉडरेट टू टफ लेवल का बनाने वाला हूँ, ताकि आपको एग्ज़ाम में हेल्प मिले। कठिन पेपर करके जाएंगे तो आने वाला पेपर आपको कहीं ना कहीं एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है और आप आसानी से उसको कर पाएंगे। तो मेरी यहाँ पे दरख्वास्त है सभी लोगों से, जिन लोगों ने 50 प्रैक्टिस सेट अभी तक नहीं लिए हैं वो लोग पहले 50 प्रैक्टिस सेट्स को लीजिए, उसके बाद आपको ये 11 प्रैक्टिस सेट में एनरोल करना है 21 नवंबर, ठीक है। 30 नवंबर तक लास्ट आप कर लीजिए, उसके बाद बंद हो जाएगा लिंक, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और 50 ग्रुप सी प्रैक्टिस सेट और ये जो 11 प्रैक्टिस सेट होंगे वीडियो वीपीडीओ वाले, ये लेटेस्ट आपका यूके ट्रिपल एस सी का जो पैटर्न है ग्रुप सी का, उस पर आधारित होंगे, ठीक है। तो आप लोग इनको फॉलो कर सकते हैं। जिन लोगों ने ज्वाइन कर लिया, आज ही लॉन्च हुआ था ये कोर्स, बहुत से लोगों ने ज्वाइन कर लिया इसको, और बहुत से लोगों का मैसेज आ रहा था कि इसमें कुछ नहीं है, केवल इसमें एक डेमो पेपर आपको मिलेगा। पेपर मिलने आपको प्रारंभ होंगे, फिर से बोल रहा हूँ, देखिए video VPDO special 11 group C full length practice set, ये आपको मिलेंगे 21 नवंबर से, डेली मिलेगा 10 बजे, फिर 21 से लेकर 1 दिसंबर तक, ठीक है। तो ज़्यादा अनावश्यक मैसेज ना करो। और 50 प्रैक्टिस सेट जिन लोगों ने नहीं लिया वो ले लें, जिन्होंने 50 लिए थे वो केवल इसको लेंगे आप, ओके।
तो चलिए आज देखेंगे आप वीडियो का जो 2018 का पेपर हुआ था, वीपीडीओ का था ये एक्चुअली। पहले वीडियो का जो पेपर होता था उसमें साइंस भी आती थी, लेकिन अब आयोग ने इन सभी पोस्टों को मर्ज कर दिया है। जैसे अभी आपका जो एग्जाम होगा चार और पाँच दिसंबर का, ये ग्राम विकास अधिकारी के लिए भी है, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के लिए भी है। इसमें एक पोस्ट है हमारी सहायक उद्योग प्रबंधक, बहुत अच्छी पोस्ट है वो भी, और बहुत सी बढ़िया पोस्ट है इसमें, ठीक है। तो पेपर का लेवल जो रहेगा मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ, तीन पालियों में पेपर होने वाला है और पेपर का लेवल सेम रहेगा कनिष्ठ सहायक इकतीस अक्टूबर वाला जैसे ही, ना उससे ज़्यादा कठिन रहेगा बहुत ही, ना उससे बहुत सरल रहेगा, ठीक है। यानी कि उस पेपर के आसपास ही पेपर रहेगा, बहुत कठिन नहीं हो जाएगा उससे भी, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा कठिन आएगा, उसी के आसपास रहेगा। परीक्षाओं का रिवीजन भी करना है, डॉक्टर अजय सिंह रावत जी भी पढ़ना है आपने उत्तराखंड के संदर्भ में। हिंदी के लिए लूसेंट हिंदी पर भरोसा बनाए रखो, साथ ही अदर फैक्ट इधर उधर से ढूंढ के ले लो। उसके साथ जीएस के क्वेश्चन तो भाई ऐसे आते हैं, रैंडम क्वेश्चन पूछता है आयोग। बहुत से जो हमारे अदर स्टेट्स में एग्जाम होते हैं वो पी पी सी एस का प्री हो, लोअर पी सी एस का हो, या साथ ही वहाँ के जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के एग्जाम होते हैं वहाँ से क्वेश्चन पिक कर लिया जाता है। तो ऐसे प्रश्न पत्रों को भी देखना है आपने, ठीक है। इसके साथ साथ जितने भी ओल्ड पेपर हैं उनको आपने ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करना है। और प्रैक्टिस सेट तो भैया ना मैं केवल ये बोलूँगा कि Devbhoomi Career Point के प्रैक्टिस सेट नॉर्मल है, बहुत लोग बोलते हैं बेस्ट होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है भाई। जहाँ से भी जिस भी इंस्टीट्यूट से जितने प्रैक्टिस सेट लगा सकते हो लगाओ दबा के, ठीक है। यहाँ से भी लगाओ Devbhoomi Career Point से, उत्तराखंड के जितने अदर चैनल प्रोवाइड करवा रहे हैं उनके भी लगाओ। जितने प्रैक्टिस सेट लगाओगे उतनी ज़्यादा आपकी तैयारी का क्या होगा, आकलन होगा, उतनी ज़्यादा आपको क्वेश्चन भी यहाँ पे याद होने की संभावना होगी और स्कोर अच्छा होने की संभावना रहेगी एग्जाम में, ठीक है। ये नहीं है जैसे मैं ग्यारह प्रैक्टिस सेट दे रहा हूँ, हो सकता है यहाँ से एक भी क्वेश्चन ना आए, ज़रूरी थोड़ी एक भी क्वेश्चन आ जाए, और हो सकता है यहीं से बीस तीस क्वेश्चन मिल जाए। पचास प्रैक्टिस सेट आपने किए तो वहाँ से हो सकता है चालीस पचास क्वेश्चन मिल जाए सभी सेट से लगा लूँ के, और हो सकता है कि दस भी ना मिले। भाई आयोग है क्वेश्चन बनाते हैं, लेकिन प्रैक्टिस सेट लगाने से ये होता है कि आपने कितने क्वेश्चनों की रीच आपकी हो चुकी है, कहाँ तक आज पहुँचे हैं, अपने आप का यहाँ पे जजमेंट हो जाता है, ठीक है। बहुत बड़ी चीज़ है, समझने वाले समझ जाते हैं। कुछ लोग छः महीने में एग्जाम निकाल लेते हैं ग्रुप सी का उत्तराखंड का, कुछ लोग छः साल में भी नहीं निकाल पाए, ठीक है। तो बहुत चीज़ें होती हैं। सबसे मेन चीज़ तो ये होती है self motivation, self confident and energetic होकर एग्जाम हॉल में जाना, ओके। तो ये प्रैक्टिस सेट आप ले लीजिए भैया, लिंक खुल चुका है एप्लीकेशन के स्टोर पे जाके। तो चलिए देखेंगे 2018 का जो हमारा पेपर था वीडियो का, वीपीडीओ का, वो कैसा था। पहले हिंदी का सेक्शन है, इसमें हिंदी करते हैं। तो हिंदी शब्दकोश में त्र जो है किस वांग के बाद आता है, त्र, ठीक है। तो त्र जो होता है, अगर त्र को मैं तोड़ूँ तो क्या होता है, ये आधा त धन र, ठीक है। तो त त्र किसके बाद आएगा, तो त के बाद ही तो आएगा ना। तो पहला आंसर था इसका ऑप्शन ए, त के बाद। किसी मुद्दे में लेख लिखने में उस ताज़ी घटना का उल्लेख करना जिसके कारण वह मुद्दा चर्चा में आया, इसे क्या कहा जाता है। तो देखिए ये हमारा पत्रकारिता से क्वेश्चन बना है, पत्रकारिता और जनसंचार वाले टॉपिक से। हिंदी का कोर्स जिन लोगों ने लिया था हमारे एप्लीकेशन स्टोर से, उनको मैंने बताया था। इसमें जो ये टर्म आएगी अभी, इसका जो आंसर है वो है option D, news pack. News pack क्या होता है, पेज थ्री पत्रकारिता क्या होती है, पीत पत्रकारिता क्या होती है, येलो जर्नलिज्म और एड क्या होते हैं, इसके साथ साथ उल्टा पिरामिड शैली क्या होती है, ये सभी मैंने टॉपिक करवाए हैं आपको हिंदी के पेड कोर्स में एप्लीकेशन पे, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं उसको। अब चला जाए यह वाक्य कैसा है, तो अब चला जाए बोल रहा हूँ, ठीक है। तो वाक्य कैसा हो जाएगा, ये भाववाच्य है भाई, ऑप्शन बी।
ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, पेपर को देखिए समझिए कैसा पेपर पूछा गया था। औलाद किस भाषा का शब्द है? तो औलाद जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अरबी भाषा का शब्द है। एक यहाँ से क्वेश्चन बनता है, देखिए क्वेश्चन को रिलेट कीजिएगा, जैसे क्वेश्चन इसमें पूछे गए उसके आसपास के क्वेश्चन को आपने याद करना है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पे किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है, अगला क्वेश्चन ही बोल रहा है। तो ज्ञानपीठ से संबंधित सभी महत्वपूर्ण की पॉइंट आपने पढ़ के जाने हैं। जितने आपके कवि परिचय में कवि दिया उनमें से किन किन कवियों को ज्ञानपीठ मिला, किस रचना के लिए मिला, किस वर्ष मिला, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। बस क्वेश्चन के इर्द गिर्द ही क्वेश्चन होते हैं अगले एग्जाम के लिए, ठीक है। ये मेरा समझाने का ध्येय है इसमें। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार यहाँ पे नहीं मिला है, देखिए किसको, माखनलाल चतुर्वेदी को, सुमित्रानंदन पंत को मिला है, महादेवी वर्मा को मिला है, कुंवर नारायण को भी मिला है, माखनलाल चतुर्वेदी को नहीं मिला है। इसमें ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सी संज्ञा क्रियापद के साथ शुद्ध है? तो क्रिया का जो पद है यहाँ पे, क्रियापद के साथ शुद्ध संज्ञा कौन सी होगी, ये पूछा जा रहा है इसमें। क्वेश्चन को समझिए, मतलब संज्ञा का कौन सा रूप यहाँ पे क्रिया के साथ एकदम शुद्ध है, ठीक है। तो देखिए अगर यहाँ पे बात करें इसका जो राइट आंसर है तो जल जो है यहाँ पे हमारा संज्ञा हो जाएगा और मात्रा जो है हमारी जल की मात्रा जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें जल की मात्रा इसमें सही हो जाएगा, ऑप्शन डी। निम्न में से किस रचनाकार को महापंडित की उपाधि से विभूषित किया गया है? तो महापंडित की उपाधि से विभूषित किया गया है, राइट आंसर हो जाएगा इसका राहुल सांकृत्यायन जी। ये सिलेबस में है। कवि परिचय वाली ई बुक जो है हमारी वो ले लेना आप लोग, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी वो एग्जाम के लिए। वह खंबा गिर जाएगा, इस पंक्ति में कौन सा विशेषण है? यानी कि खंबा गिर जाएगा बोल रहा हो, ठीक है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। गिर जाएगा बोल रहा मतलब पहले से पता चला कि खंबा टेढ़ा हो चुका है, निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण है इसमें। हिंदी भक्ति साहित्य में अष्टछाप क्या है? तो अष्टछाप आठ कवियों को कहा जाता है, ऑप्शन बी। मधुर मधुर मेरे दीपक जल में कौन सा अलंकार है? तो इसमें अलंकार हो जाएगा हमारा राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी, इसमें हो जाएगा पुनरुक्ति प्रकाश, ठीक है। पुनरुक्ति प्रकाश, इसको किसी अन्य अलंकार के नाम से भी संबोधित किया जाता है। चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का अन्य नाम क्या होता है। हम लोग भारतीय दूरदर्शन का धारावाहिक की पटकथा का लेखन किसने किया था? तो हम लोग जो धारावाहिक था उन्नीस सौ चौरासी में आया था भाई, ये टेलीकास्ट हुआ था, ठीक है। मनोहर श्याम जोशी जी के लेखन में हुआ था ये। डायरेक्टर नहीं थे, पी कुमार वासुदेव डायरेक्टर थे, ठीक है। निर्देशन किसने किया तो पी कुमार वासुदेव ने किया था, जबकि लिखा किसने था कहानी को इसकी पूरी धारावाहिक की, वो थे मनोहर श्याम जोशी। अवनी का विलोम क्या होगा? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो अवनी का जो विलोम हो जाएगा इसमें, अवनी मतलब क्या होता है? धरती। धरती का विलोम क्या हो जाएगा? आकाश, यानी कि अंबर, ऑप्शन सी। संख्येश्वर शब्द में कौन सी संधि है? तो संख्येश्वर जब हम तोड़ते हैं तो संख्या धन ऐश्वर्य, संख्येश्वर्य, और इसमें जो संधि हो जाएगी वो हो जाएगी हमारी यंग संधि, ऑप्शन बी। द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलन कब और कहाँ संपन्न हुआ था? दूसरा हिंदी सम्मेलन हुआ था हमारा मॉरिशस में 1976 में, यानी कि ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर था, मॉरिशस में, ठीक है।
हिंदी सम्मेलन भी देख लेना एक बार जाने से पहले। बैठक में उपस्थित व्यक्तियों के पदानुसार नाम, उनकी राय का पूरा विवरण सहित कार्य सूची में रेखांकित कार्यों पर हुए विचार विमर्श का संक्षिप्त विवरण क्या कहलाता है? तो ये विवरण कहलाता है, राइट आंसर था इसका ऑप्शन सी, कार्यवृत्त। ठीक है, बैठक में जो लोग थे, उपस्थित व्यक्ति थे, उनका नाम, उनकी राय का पूरा विवरण, कार्यसूची में रेखांकित कार्यों पर जो विचार विमर्श होता है, ये कार्यवृत्त कहलाता है, क्योंकि संगोष्ठी का जो आयोजन किया गया है इसी यहाँ पे मनसा से किया गया है। ठीक है, करदम का पर्यायवाची शब्द क्या है? देखिए आयोग हमेशा ऐसे पर्यायवाची शब्द पूछता है जो कि बहुत यूनिक होते हैं। विलोम भी बहुत यूनिक पूछता है, समानार्थी भी यूनिक पूछता है, यानी कि कठिन से कठिन पूछेगा ये वाला आपका। ठीक है, कितना ही पढ़ लो, अगर नहीं आने का तो नहीं आने का, आने का तो एकदम आ जाएगा। तो करदम का जो पर्यायवाची होता है वो होता है कीच, ऑप्शन ए। अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो अर्थ के आधार पे जो अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद कौन सा है इसमें से ये पूछ रहा है। ठीक है, तो विस्मयादि बोधक यहाँ पे सही हो जाएगा। रचना के आधार पर सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य और अर्थ के आधार पर आठ होते हैं, उसमें से एक है विस्मयादि बोधक। ठीक है, ऑप्शन बी इसमें सही आंसर था। गरल सुधा रिपु करही मिताई लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? तो गरल सुधा रिपु करही मिताई इस लोकोक्ति का अर्थ है ऑप्शन सी, दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन। देखिए हिंदी के क्वेश्चन ऐसा नहीं कि बहुत सरल पूछे गए हैं, ठीक है, थोड़ा टफ पूछे गए हैं। अनेकार्थी शब्द का, अनेकार्थी शब्द उत्सर्ग का संबंध किससे है? तो अनेकार्थी शब्द उत्सर्ग का सही यहाँ पे अर्थ बताना है आपने, देखा जाए तो, तो ये हो जाता है राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, दान। उत्सर्ग मतलब दान। ऐसा पद जो क्रिया या संज्ञा की विशेषता न बताकर एक वाक्य या पद का संबंध दूसरे वाक्य से जोड़ देता है वह क्या कहलाता है? तो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बिना बताए बिना वाक्य या पद को एक दूसरे से जोड़ेगा जो, वो सिंपल सा इसका आंसर वो क्या कहलाएगा? समुच्चय बोधक। समुच्चय का मतलब ही होता है जोड़ना, ठीक है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखिए, उस समय का करंट अफेयर था, उससे दो साल पहले का, देखिए अठारह में पेपर हुआ था, दो हज़ार अठारह में सोलह का करंट अफेयर पूछा गया। मार्च 2016 में अंतर्राष्ट्रीय पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता जो हुई थी उस समय वो हुई थी पिथौरागढ़ जनपद में, ऑप्शन डी। अटल पेंशन योजना में सम्मिलित होने की अधिकतम आयु कितनी है? तो ये भी उसी समय का करंट था एक हिसाब से देखा जाए तो अधिकतम आयु इसमें थी चालीस वर्ष, ऑप्शन बी सही आंसर था इसमें, ठीक है, चालीस वर्ष। काशीपुर में बाला सुंदरी देवी मंदिर पर कौन सा मेला लगता है? तो ये लगता है हमारा चैती देवी मेला, ऑप्शन सी चैती मेला। उनतालीस छात्रों के भार का औसत चालीस किलोग्राम है, यदि उनके अध्यापक के भार को सम्मिलित किया जाए तो औसत भार में आठ सौ ग्राम की वृद्धि हो जाती है, तो अध्यापक का भार कितना होगा? ठीक है, तो सिंपली यहाँ पे देखिए हम करेंगे, उनतालीस छात्र थे, इनका औसत चालीस किलोग्राम था, एक अब व्यक्ति और बढ़ गया, इनके चालीस व्यक्ति हो गए अब, ठीक है, चालीस में एक बड़ा भार तो चालीस तो उसका भार हो गई, और सभी का आठ सौ ग्राम और बढ़ गया, यानी कि आठ सौ को बत्तीस, ठीक है, चालीस और बत्तीस कितना हो गया बहत्तर। दूसरा यहाँ पे ऑप्शन ऐसे है इसको सॉल्व करने का, उनतालीस छात्रों का भार कितना था चालीस किलोग्राम, तो उनतालीस गुणा चार कितना हो गया, तो ये हो गया हमारा पंद्रह सौ साठ ही, अब जब टीचर आए तो टीचर के आने के बाद चालीस लोग हो गए और बाहर कितना बढ़ गया? पॉइंट आठ ग्राम, आठ सौ ग्राम बढ़ गया और यानी कि फोर्टी पॉइंट एट हो गया। मल्टीप्लाई कर तो कितना आ रहा है? सोलह सौ बत्तीस आ जाएगा इसको मल्टीप्लाई करके। सोलह सौ बत्तीस में से पंद्रह सौ साठ घटाएंगे तो कितना? बहत्तर किलो आ जाएगा। तो छा जो टीचर है वो बहत्तर किलो का है, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर है। किस ग्रंथ में श्याम शाह को मुगल दरबार द्वारा एक हाथी घोड़ा आदि प्रदान करने का उल्लेख मिलता है? तो ये क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा एवरग्रीन क्वेश्चन है, आयोग को बहुत पसंद है क्वेश्चन। तो यहाँ पर किस में ये पता चलता है कि श्याम शाह को जहांगीर ने हाथी और घोड़ा भेंट किया था? राइट आंसर इसका ऑप्शन बी, तुजुक ए जहांगीर। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब पारित हुआ? जितने भी अधिनियम उनको याद करके जाना है, तभी मैंने ये पेपर आज आपको दिया है। क्यों दिया है? इस यही रीजन है, ठीक है। गढ़ नरेशों के और कुमाऊं नरेशों के जो हमारे मुगलों से संबंधित है वहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, वो एक पढ़ के जाएँ। और जितने भी अधिनियम है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया, जल संरक्षण अधिनियम, उसके अलावा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ठीक है, ऐसे ही भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम की बात हो रही है तो ये आया था ऑप्शन बी उन्नीस सौ अड़तालीस में, नाइनटीन फोर्टी एट। हरिदत्त कापड़ी किस खेल से संबंधित है? इनको अर्जुन पुरस्कार भी मिला है, ठीक है। तो हरिदत्त कापड़ी संबंधित है बास्केटबॉल से, ऑप्शन सी। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश की स्थापना की थी ऑप्शन सी श्रीगुप्त ने, ठीक है। वास्तविक संस्थापक पूछा था तो चंद्रगुप्त प्रथम होता है फिर, वैसे श्रीगुप्त इसका राइट आंसर है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संबंध में उत्तराखंड का स्थान कौन सा है भारत में? देखिए अभी देखिए प्लेस उत्तराखंड का बदल भी गया होगा ना, फिर भी आयोग वो नहीं पूछेगा। सेंसस से अगर क्वेश्चन बनेगा तो अकॉर्डिंग टू 2011 के सेंसस के हिसाब से बनेगा। अब ये मत सोचना कि जम्मू कश्मीर राज्य हमारा यूनियन टेरिटरी बन गया लद्दाख और उसमें तो उत्तराखंड का क्रम अब ऊपर नीचे हो गया। क्वेश्चन भैया 2011 की जनगणना के अनुसार ही बनेगा, ठीक है। तो ग्यारह की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व में उत्तराखंड का जो स्थान था वो था पच्चीसवां देश में। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है इसमें, ठीक है, तो बताना है इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है। तो देखिए लोहारी नागपाला परियोजना उत्तरकाशी सही है, विष्णुप्रयाग परियोजना रुद्रप्रयाग बिल्कुल गलत है, मनेरी भाली उत्तरकाशी सही है, सप्तेश्वर पिथौरागढ़ सही है। विष्णुप्रयाग जो परियोजना है भैया ये चमोली में है, ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका। गढ़वाल का बारदोली किसको कहा जाता है? तो गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है भैया गुजड़ू को, ऑप्शन बी सही आंसर इसमें। गढ़वाल का बारदोली गुजड़ू, कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है सल्ट को, कुमाऊं क्षेत्र को, ठीक है। सौजन्या नौ दिन पहले फिल्म देखने गई, वह केवल बृहस्पतिवार को ही फिल्म देखने जाती है, तो आज सप्ताह का कौन सा दिन है? तो केवल बृहस्पतिवार को ही फिल्म देखने जाती है वो। तो बृहस्पतिवार में अगर हम नौ दिन जोड़ेंगे तो बृहस्पतिवार से नेक्स्ट बृहस्पतिवार सात दिन बाद होगा, और इसमें आठ नौ यानी कि शुक्र शनि, शनिवार होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। भोटिया जनजाति के लोकगीत कौन से होते हैं? तो भोटिया जनजाति के आभूषण और भोटिया जनजाति के लोकगीत और कुछ रस्में हैं जो आप पढ़ के जाइएगा, ठीक है। इसीलिए पेपर दी मैं यहाँ पे इसलिए आपको सॉल्व करवा रहा हूँ ताकि आपको मैं बता सकूँ कौन कौन से आप जो लास्ट टाइम पे टॉपिक हैं वो देख के जाएँ जहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। तो भोटिया जनजाति के जो गीत होते हैं तुबेरा बाजू तिमली, मैंने भोटिया जनजाति वाले सेशन में आपको करवाया है ये, ये तुबेरा बाजू तिमली सभी भोटिया जनजाति के गीत हैं, उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। भोटिया जनजाति के लोग आभूषणों को क्या बोलते हैं? साली पुली, साली पुली भी बोलते हैं, हथकान भी बोलते हैं, साली पुली भी बोलते हैं।
भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई? तो एनडीसी की बात हो रही है, ठीक है, तो एनडीसी यहाँ पे स्थापित होता है, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, ठीक है, उन्नीस सौ बावन में। अगला क्वेश्चन है देखिए, नुंगटंग देवी की पूजा कहाँ पे की जाती है? तो नुंगटंग देवी की पूजा होती है हमारी भोटिया समुदाय में। भोटिया समुदाय की जो उपजाति है रंग, हमारी भोटिया की है रंग ना, तो ये रंग समुदाय या भोटिया समुदाय सौ का समुदाय की बात है, ऑप्शन ए। जुआरी नाम है, तो उत्तराखंड में जुआरी जो है क्या है, ठीक है, तो जुआरी वो जुआरी नहीं है जो ताश खेलते हैं फड़ पे बैठ के, ये जुआरी उत्तराखंड में एक छोटी सी नदी का नाम है। देखिए ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं। और जब मैं आपको उत्तराखंड जीके टेस्ट सीरीज जो हमारी चलती है चैनल पे, उसमें ऐसे क्वेश्चन करवाता हूँ तो बहुत से बुद्धिजीवी बोलते हैं भाई उत्तराखंड आयोग के ये सिलेबस में नहीं है यूके ट्रिपल एस सी के, ऐसे क्वेश्चन मत बनाओ, छात्रों को मत बहकाओ। अभी जो इकतीस का आपका पेपर हुआ था उसमें कितने क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस थे, किसी बुद्धिजीवी ने मेरे को बताया नहीं ताकि मैं प्रत्यावेदन करता। इसलिए उत्तराखंड का जो पेपर देने जा रहे हो ना ग्रुप सी का, यूके ट्रिपल एस सी अपनी मर्जी से क्वेश्चन पेपर बनाता है, कितना ही पढ़ के जाओ आप, हिंदी में आपका आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आएगा, लेकिन उत्तराखंड में आपसे कहीं से भी क्वेश्चन बना देगा वो, ठीक है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें क्योंकि आप उत्तराखंड के निवासी हो, इस चीज़ का ध्यान रखें। व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने हेतु उत्तराखंड में पहली बैठक कहाँ पे हुई थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है देखिए। तो उत्तराखंड में जो हमारा स्वाधीनता आंदोलन चला ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। कुमाऊं परिषद एक क्वेश्चन हमेशा बनेगा। कुली बेगार क्वेश्चन बनने की 99% प्रोबेबिलिटी रहती है यहाँ से। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने के लिए उत्तराखंड में जो पहली बैठक हुई थी, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, डाडा मंडी में। भारत का केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद जो होती है ये हमेशा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, ठीक है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, लोकसभा, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होगी, ठीक है, तो ये लोकसभा के प्रति होगी।
अगला क्वेश्चन था पेपर में कि descriptive list of martial caste of Almora के लेखक कौन है? तो एक पुस्तक का टाइटल दिया गया है एंड जो इसका राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, गंगा दत्त उप्रेती जी की ये बुक है, descriptive list of martial caste of Almora. तो इस तरह की कुछ डिफिकल्ट बुक्स के टाइटल पूछ ले रहा है आजकल यूके ट्रिपल एस सी, ठीक है। A linguistic body of Jaunsari, ऐसे कुछ यहाँ पे एक पुस्तक था उमाशंकर सतीश की, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो ऐसे कुछ किताब है जिनको आपने याद रखना चाहिए। यदि फीड का कोड सैंतालीस और ट्रे का कोड इक्यानवे है तो मीट का कोड क्या होगा? तो देखिए ये कोडिंग वाला एक क्वेश्चन बनता है रीजनिंग में, ठीक है। आठ से दस क्वेश्चन रीजनिंग के आएंगे भाई प्योर मान के चलो। तो फीड का कोड फोर्टी सेवन है, तो ये कैसे करता है देखिए, F E E D feed, इसमें क्या कर रहा है देखिए, इस पैटर्न को समझना है आपने। जो एफ का क्रमांक है, एफ कौन से नंबर पे आता है अल्फाबेट क्रम में, A B C D E F, यानी कि सिक्स नंबर पे, सिक्स इंटू वन कर रहा है। ई हमारा पाँच है ना, तो पाँच गुणा दो कर रहा है, और ई हमारा पाँच है तो पाँच गुणा दो कर रहा है, और डी हमारा चार है तो डी चार गुणा दो कर रहा है, और सबको जोड़ दे रहा है फिर। तो छः एकम छः, पाँच दूना दस, पाँच दूना दस और चार दूना आठ, जोड़ दो सबको, दस दस बीस और अट्ठाईस, ठीक है। और हमारा क्या हो जाएगा फिर उसके बाद, नहीं माफ़ कीजिएगा आगे को बढ़ते रह गए, देखिए फीड में थोड़ा ध्यान से समझिए, F E E D feed कर रहा है ना वो, तो एफ का क्रमांक कितना है छः, तो छः गुणा एक कर रहा है वो, बराबर छः हो गया। ई का क्रमांक कितना है अंग्रेजी वर्णमाला में पाँच, तो पाँच गुणा दो कर रहा है, कितना हो गया दस। ई का क्रमांक कितना है पाँच, तो पाँच गुणा तीन कर रहा है तीसरे पद का, तो पाँच तिया पंद्रह हो गया। ऐसे डी का क्रमांक कितना है चार है, तो चार गुणा चार करेगा चौथे पद का। तो अब इन सबको जोड़ दो, सोलह और पंद्रह धन दस धन छः, तो सोलह और पंद्रह इकतीस, इकतीस धन दस इकतालीस और छः सैंतालीस, ठीक है। तो अभी हमारे मीट का पूछा है, तो मीट का हम सीधे करके देखते हैं। देखिए M E E T meet, ठीक है। तो एम का कितना होता है क्रमांक आप देख लो अंग्रेजी वर्णमाला में, एन एम का जो होता है वो कितना होता है, तो एम का हो जाएगा हमारा A B C D E F, ठीक है। एम का हो जाएगा तेरह, तेरह गुणा एक, ई का हो जाएगा पाँच गुणा दो, तीसरे वाले ई का होगा पाँच गुणा तीन, और टी का कितना होता है, तो टी का क्रमांक होता है आई थिंक ट्वेंटी, तो ट्वेंटी इंटू फोर हो जाएगा, ठीक है। तो कर दो सबको गुणा और जोड़ दो आपस में, तेरह गुणा एक तेरह, तेरह, पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, और टी का बीस है, बीस चक्को अस्सी, जोड़ दो इन सबको, अस्सी में पंद्रह जोड़ेंगे पिचानवे, पिचानवे में दस जोड़ेंगे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच में तेरह जोड़ेंगे तो एक सौ अट्ठारह हो जाएगा। तो मीट का कोड हो जाएगा एक सौ अट्ठारह। कौन सा ऑप्शन है भाई, सी है ये देखो, ठीक है, ऐसे बन रहा है। उन्नीस सौ पैंतीस, देखिए चौंतीस दिया पैंतीस हो गए। उन्नीस सौ पैंतीस में आ, किस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया था, तो ये था हमारा समता नामक पत्र, ठीक है। भारतीय संविधान की संकटकालीन अवस्थाएं कहाँ से ली गई हैं, तो संकटकालीन व्यवस्थाएं माफ कीजिएगा, तो संविधान की संकटकालीन यानी कि आपातकालीन जो उपबंध लिए गए हैं ना, ये जर्मनी के वाइमर संविधान से लिए गए हैं। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, जर्मनी का वीमर संविधान या वाइमर। श्यामला ताल कहाँ स्थित है, बहुत सिंपल क्वेश्चन, चंपावत में है श्यामला ताल, ठीक है। हिमालय का कौन सा भाग है जो करेवा के लिए प्रसिद्ध है? करेवा क्या होता है भैया, हमारा हिमालय निक्षेप होता है, ठीक है। जो हम पढ़ते हैं ना हिमालय जो क्षेत्र होते हैं, हिमालय क्षेत्रों में जो मलबा वगैरह आता है किसके साथ, बर्फ के स्लाइडिंग के साथ, तो निक्षेप मोटे मोटे बालू कण हमारे तलहटी में जमा होते हैं, तो इन्हीं को मोरेन कहा जाता है। तो करेवा भी इसी प्रकार का है, ये कश्मीर हिमालय की विशेषता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, कश्मीर हिमालय में ज़्यादा देखने को मिलता है करेवा। लिंगानुपात की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? देखिए फिर से क्वेश्चन वही बोल रहा है, 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात में उत्तराखंड का देश में स्थान था तेरहवां, ठीक है, तेरहवें को ही सही माना था आयोग ने। धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है? तो धुआंधार जलप्रपात है आपका नर्मदा नदी पर, ठीक है, नर्मदा, ऑप्शन डी। राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भारत के किस संविधान के अनुच्छेद द्वारा किया गया था? अब क्वेश्चन को समझो ना, देखिए तो ये जलप्रपात आ रहे तो जलप्रपातों को आप पढ़ लीजिए भारत के मुख्य, और संविधान में किस देश से कौन से उपबंध लिए गए हैं इनको आपने पढ़ लेना है एग्जाम से पहले। और ग्राम पंचायत के तो जितने भी आपके आर्टिकल होते हैं ना ग्राम पंचायत के गठन के, वो आपने याद करने हैं कौन से आर्टिकल में क्या, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन बन गया, यहाँ पे पूछा कि राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है, ये राज्य निर्वाचन आयोग पूछ रहा है। अभी ग्राम पंचायत का भी क्वेश्चन आएगा डिटेल में। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन बी, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के।
मोहन उप्रेती कौन है? तो राज्य में मोहन उप्रेती सभी लोग जानते हैं। मोहन उप्रेती हमारे राज्य के जो है सुप्रसिद्ध रंगकर्मी और निदेशक हैं, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका, ठीक है, ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बोला, इस समय आप सीधे चल रहे हैं और फिर आप बाईं ओर मुड़ गए, यदि इसमें अस्त होता सूर्य आपकी दाईं ओर हो, ठीक है, तो आरंभ में आप किस दिशा में चल रहे थे? देखिए अस्त होता हुआ सूर्य अगर मेरे दाईं ओर होगा तो सूर्य हमेशा अस्त कहाँ होता है? पश्चिम में। अगर ये सूर्य मेरे दाईं ओर होगा, अस्त होता हुआ सूर्य, तो कि यानी कि मेरा मुंह अभी कहाँ पे है? साउथ की तरफ है, दक्षिण की तरफ, मेरा मुंह दक्षिण की तरफ है, ठीक है। अब इसी सिचुएशन को मैं उल्टा कर देता हूँ। देखिए दक्षिण की तरफ मेरा मुंह था और हम सीधे चल रहे थे और मैं बाईं ओर मुड़ा, बाईं ओर मुड़ते हुए सूर्य मेरी दाईं ओर है, यानी कि मैं यहाँ से आ रहा हूँ और मैं बाईं ओर मुड़ा, यहाँ से आ रहा हूँ बाईं ओर मुड़ा, ठीक है, और सूर्य मेरी दाईं ओर आ गया, यानी कि पहले डायरेक्शन मेरी भैया इस तरफ थी, पूर्व दिशा की तरफ। पूर्व दिशा से मैं क्या करा, सीधे चला, फिर मैं बाईं ओर मुड़ गया, ठीक है, ये बाईं ओर हो गया ना मेरा, फिर मैं आपका दाईं ओर, फिर मेरा जो सूर्य है वो दाईं ओर है डूबता हुआ, ये दायां हो गया मेरा, ठीक है। तो अभी मेरा मुंह दक्षिण दिशा में है, तो इससे पूर्व जब मैं सीधे चल रहा था उसमें मेरा मुंह कहाँ था? वेस्ट में, ये हो गया ईस्ट नॉर्थ साउथ वेस्ट, यानी कि पहले ही मेरा मुंह पश्चिम दिशा की ओर था, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्न में से किसने इस बात पर जोर दिया था कि ग्राम पंचायतों को मजबूत बनाने के लिए आर्थिक और राजनीतिक शक्ति का विकेंद्रीकरण होना चाहिए था? तो ये आपने अगर डिटेल में पढ़ा है मॉडर्न हिस्ट्री तो तभी क्वेश्चन कर पाते हैं। गांधी जी के बोल थे भाई, ऑप्शन डी। भारतीय संविधान में पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित अनुसूची कौन सी है? देखिए पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित जितने भी आपके हमारे महत्वपूर्ण की पॉइंट होते हैं, कौन सी अनुसूची में है ये, ग्राम पंचायतों का गठन कौन से अनुच्छेद में है, ग्राम पंचायतों से संबंधित जो अनुच्छेद हैं आपके अंदर तक, उनको आपने याद करना है, ठीक है, किसमें क्या बोला गया है। तो बहुत डिटेल में पढ़ के जाएं, क्योंकि दो तीन पोस्ट है इसमें ग्राम पंचायत से रिलेटेड है, जैसे कि ग्राम पंचायत विकास अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारी। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, ग्यारहवीं अनुसूची में है ग्राम पंचायत, ठीक है, पंचायती राज व्यवस्था। ग्यारहवीं में हमारी क्या है? ग्राम पंचायत, बारहवीं में नगर पंचायतों का उल्लेख है। गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक किसने लिखी? बार बार पूछी जाती है क्वेश्चन। तो गढ़वाल हमारी एंशिएंट प्राचीन और आधुनिक गढ़वाल ये लिखा था किसने? पाती राम ने, ऑप्शन डी। इंग्लिश में लिखा था, ठीक है। ये एक क्वेश्चन यहाँ से आयोग ने ये भी बनाया था कि पाती राम ने जो गढ़वाल से संबंधित पुस्तक लिखी किस भाषा में लिखी, तो टाइटल आप समझ ही रहे देख के, गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न, तो ये इंग्लिश में ही होगी, ऑप्शन डी। उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान कहलाता है, राइट आंसर है ऑप्शन सी सवाना। दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं? देखिए तो वर्ग आप ध्यान से समझिए इसमें, तो दो तो कटिंग है, देखिए एक हमारा अंदर का है, देखिए ये जब ऐसे एक वर्ग आता है तो कितने हो जाते हैं इसमें? पांच, और एक इसके बाहर ऐसे दिया गया, देखिए ये भी हमारा फुल दिया है, पाँच पाँच दस तो यही हो गए। फिर एक वर्ग हमारे यहाँ पे जुड़ा है ये, और एक वर्ग ये जुड़ा है, दस दो बारह, तो इसमें बारह वर्ग है, ऑप्शन ए सही है इसमें, ठीक है, बारह ही होगा ना, हाँ बारह ही है।
निम्न में से छत्रक शिला पाई जाते हैं, तो मशरूम जो हमारे रॉक्स होते हैं, मशरूम रॉक्स कहाँ पे मिलते हैं, ठीक है, तो छत्रक शिलानुमा जो आकृति बनती है ऐसे मशरूम की टाइप की, ये ये हमारी मरुस्थल में बनती है, यानी कि पचपन का हो जाएगा इसमें बी आंसर, मरुस्थल की आकृतियाँ। मोरेन कहाँ बनते हैं, तो ये हमारे हिमालयी क्षेत्रों में बनते हैं, ठीक है, ग्लेशियर के पाद में बनते हैं मोरेन, छत्रक शिला, ये सभी पता होना चाहिए आपको। वायु द्वारा निर्मित आकृतियाँ कौन सी होती हैं, ठीक है, तो ये हमारे छत्रक शिला कहाँ मिलती है, मरुस्थल में। उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, तो सिंचाई अनुसंधान संस्थान है रुड़की में, ऑप्शन डी। किसी वस्तु को पचहत्तर में बेचने पर एक आदमी को चार प्रतिशत की हानि होती है, उसी वस्तु को कितने में बेचा जाए कि बीस प्रतिशत का लाभ हो। तो प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन बना है, अगर फॉर्मूले के हिसाब से हम इस क्वेश्चन को करते हैं तो इसका राइट आंसर जो निकलेगा ऑप्शन ए निकलेगा वो, ठीक है, ninety three point seven five. Garjiya Devi मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है, तो गर्जिया देवी मंदिर हाल में न्यूज में था जब हमारी उत्तराखंड में दो दिन की भारी बारिश हुई थी, बहुत ज़्यादा डैमेज इस मंदिर को हुआ था, और ये मंदिर बीचों बीच बसा हुआ है किसके, कोसी नदी के, ऑप्शन बी। अश्व अक्षांश किसे कहा सकता है, देखिए हॉर्स जो लैटिट्यूड होता है क्या होता है ये, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, तो अश्व अक्षांश कहा जाता है आपका ऑप्शन सी, उपोष्ण उच्च दाब पेटी को। ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है, देखिए मैंने क्या बोला आपको, ग्राम पंचायत से संबंधित जितने भी आर्टिकल है ना, इनको आप याद कर लेना। गठन किसमें है, ग्राम पंचायतों की सदस्यों से योग्यता से संबंधित जो प्रावधान है किसमें है, ग्राम पंचायत को भंग करने की व्यवस्था किसमें है, ठीक है, निर्वाचन किसमें है, सभी चीज़ों को आप पॉइंटों को याद करके जाना। इसीलिए पेपर देने का मेरा यहाँ पे अभिप्राय था ताकि मैं आपको बता सकूँ। अगर ग्राम पंचायत के चुनाव होता है उसमें सदस्यों की योग्यता का जो अनुच्छेद है कि सदस्यों की सदस्यों की क्या योग्यता होनी चाहिए, क्राइटेरिया, तो ये हमें बताता है कौन सा आर्टिकल, ऑप्शन बी, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एफ, आर्टिकल 243 एफ। कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता कौन था, तो चंद शासन की स्थापना की थी सोमचंद ने, ठीक है, परमार वंश की स्थापना की थी कनकपाल ने। आधा राज्य अंग्रेजों के कब्जे में जाने के बाद गढ़वाल नरेश सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी श्रीनगर से हटाकर स्थापित की कहाँ पे, टिहरी में, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें से आंसर है टिहरी में, 1815 में। 1926 में कृपाराम मिश्र ने कोटद्वार में किस पत्रिका को शुरू किया था, तो उत्तराखंड का पत्रिकारिता का इतिहास, जिसने हमारा उत्तराखंड जीके कोर्स लिया है उसमें अगर देखिए, अगर आपने वो कोर्स अच्छे से पढ़ा है तो जितने क्वेश्चन बनने हैं आपको वहीं से मिलेंगे, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। देखिए हमारा जो कृपाराम मिश्र थे, इन्होंने हमारा कौन सा पत्र शुरू किया था, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी गढ़देश। और मनदेश भी मैंने आपको बताया था किसने शुरू किया था। भगत जवाहरमल का नाम किससे संबंधित है, तो भगत जवाहरमल को हम जानते हैं ऑप्शन बी कूका विद्रोह से, ठीक है, किस विद्रोह से, कूका विद्रोह से, ओके। और जो अन्य विद्रोह हैं उनको भी याद कर लें आप, जैसे कि मुंडा विद्रोह कहाँ हुआ था, संथाल विद्रोह कहाँ पे हुआ था, ठीक है, असम में कौन सा विद्रोह हुआ था, तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए ये पेपर आपको समझना चाहिए। किस शासन व्यवस्था को स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है, तो यहाँ पर जो स्वर्ण युग कहा जाता है वो कत्यूरी साम्राज्य को कहा जाता है। कत्यूरी साम्राज्य को राम राज्य भी कहा जाता है, क्योंकि कत्यूरी जो राजा थे धर्मपरायण थे, यानी कि प्रजा को सर्वोच्च मानते थे, ठीक है। उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस कौन सा है, तो ये हमारा कौन सा है, ग्लोगी जल विद्युत परियोजना, सबसे पहले ये बनाई अंग्रेजों ने, और ये कहाँ पे है, मसूरी में, भट्टा फॉल पे, ठीक है।
राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम किस व्यक्ति के नाम पर रखा गया? तो ये सी राजगोपालाचारी, जो कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, इनके नाम पर रखा, क्योंकि इनका जो उपनाम था राजाजी था, इन्हीं को सम्मान देने के लिए राजाजी राष्ट्रीय उद्यान नाम रखा गया। देखिए एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, आपको क्रम को व्यवस्थित करना है यहाँ पे, ठीक है। तो क्रम व्यवस्थित अगर हम करते हैं इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सबसे पहले क्या होगा भाई, सबसे पहले विज्ञापन आएगा, यानी कि पाँच। उसके बाद लोग क्या करेंगे, आवेदन करेंगे, छः। आवेदन करने के बाद क्या होगा, इंटरव्यू होगा, दो, साक्षात्कार, ठीक है। इंटरव्यू होने के बाद आपका हो जाएगा यहाँ पे चयन, यानी कि तीन। उसके बाद आपका होगा यहाँ पे नियुक्ति, नियुक्ति के बाद आप परीक्षा में रहेंगे पक्के होने तक, यानी कि पाँच छः दो तीन चार एक, पाँच छः दो तीन चार एक है ऑप्शन डी में, ठीक है। शाह की पदवी प्रयोग करने वाला गढ़वाल का पहला राजा था, तो अपने नाम के आगे जो शाह की उपाधि लगाई वो बलभद्र पाल ने लगाई थी, ऑप्शन ए हो जाएगा इसमें, लोधियों ने दी थी इसको। कीबोर्ड में फंक्शन की कितनी होती है भाई, तो टाइपिंग प्रैक्टिस आप लोग अगर करते हैं तो इसमें कीबोर्ड में फंक्शन की कितनी होते हैं, तो एफ ट्वेल्व तक होता है ना टोटल, तो क्या हो जाएगा right answer option B, F twelve तक होता है, एफ वन से लेकर। शारदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? तो देखिए शारदा नदी का जो उद्गम होता है काली नदी का, ये हमारा दोस्तों होता है कहाँ से, काला पानी नामक क्षेत्र से, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी होना चाहिए इसमें, वैसे दिया जाए, वैसे देखा जाए तो मिलम का जो हमारा पूर्वी छोर है, काला पानी तक जो टच करता है, मिलम के पूर्वी छोर से हम इसका उद्गम मान सकते हैं, ठीक है। और कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन था ये, काला नदी का जो उद्गम स्थल है वो काला पानी से होता है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। थोड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल है क्वेश्चन यहाँ पे, वैसे काला पानी है इसका राइट आंसर, क्योंकि उत्तराखंड भूगोल में हम अगर पढ़ते हैं ना तो वहाँ पे साफ साफ दिया हुआ है कि जो काली नदी है, शारदा नदी है, तो इसका जो उद्गम होता है ये हिमालय की जो जैक्सर श्रेणी है, जैक्सर श्रेणी में जो हमारा लिपुलेख दर्रा पड़ता है ना एक, तो लिपुलेख दर्रे के पास स्थित काला पानी प्लेस पड़ता है, व्यास आश्रम, तो यहाँ पर से निकलती है हमारी काली नदी, ठीक है। और स्थानीय भाषा में इसको काला पानी गाड़ या काली गंगा भी कहते हैं। और काकागिरी पर्वत के समानांतर भारत नेपाल का बॉर्डर बनाते हुए ये बहती है, ठीक है। ये हमने पढ़ा है काली नदी के नदी तंत्र वाले चैप्टर में, तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन इसमें सही नहीं माना जाएगा। लेकिन देखिए अगर हम छोर की बात करें, जो मिलम ग्लेशियर है ना, मिलम ग्लेशियर की रेंज अगर हम पिथौरागढ़ जनपद के मुंशियारी से आगे को लगाते हैं, पूर्व क्षेत्र में जाकर अगर जाते हैं तो पूर्वी क्षेत्र के कहीं ना कहीं ढाल से, किसी ढाल से हम इसको मान सकते हैं, बट फिर भी क्वेश्चन थोड़ा विवादित ही है। The story of Indian archaeology के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक है the story of Indian archaeology, right answer इसका ऑप्शन डी, ठीक है। तो ये एस एन रॉय। इनमें से एम एस वर्ड में रूलर नहीं होता है, निम्न में से एम एस वर्ड के रूलर में नहीं होता, माफ कीजिएगा। तो एम एस वर्ड में जो हमको रूलर मिलता है ना, रूलर, रूलर का ऑप्शन इसमें क्या नहीं होता है, तो इसमें हमको देखने को नहीं मिलेगा ऑप्शन डी। सेंटर इंटेंड नहीं होता है, लेफ्ट होता है, टैब स्टॉप बॉक्स होता है, राइट इंडेंट होता है, सेंटर इंटेंड नहीं होता है इसमें, ठीक है, सेंटर इंडेंट नहीं होता इसमें। रम्माण के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है आपको रम्माण, ठीक है, जो कि उत्सव है।
तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, देखिए चमोली का उत्सव है भाई, सलूक डूंगरा गांव में लगता है सही है, मुखौटा के साथ नृत्य होता है, मेन तो यही है इसका आकर्षण का केंद्र। इसमें ढोल का प्रयोग वर्जित है, और तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ढोल का प्रयोग वर्जित नहीं है इसमें। और यूनेस्को ने इसको विश्व विरासत धरोहर सूची में शामिल किया, ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कब इसको यूनेस्को ने शामिल किया विश्व की अमूर्त धरोहर सूची में। तो ऑप्शन सी इसमें ढोल का प्रयोग होता है, इसमें वर्जित नहीं है। चमोली जनपद का गठन कब हुआ था? तो चमोली का गठन होता है हमारा, राइट आंसर जाएगा इसका 75 का ऑप्शन बी, 24 फरवरी 1960। हाट कालिका, देखिए 76 क्वेश्चन गायब हो गया भाई, कहाँ गया? हो सकता है कोई रीजनिंग का क्वेश्चन हो। हाट कालिका मंदिर कहाँ स्थित है? तो हाट कालिका मंदिर है हमारा गंगोली हाट पिथौरागढ़ में, न्याय की देवी कहा जाता है इनको भी। इनमें से एस एम पी एस का पूर्ण नाम क्या होगा? तो एस एम पी एस बहुत बार हमने कंप्यूटर के क्वेश्चन में भी किया है। एस एम पी एस का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है option A, switch mode power supply. ठीक है, switch mode power supply. Doctor Diwan Singh Bhakuni का संबंध किससे है? माफ कीजिएगा सिंह नहीं है, डॉक्टर दीवान भाकुनी जी। तो भाकुनी जी रिलेट करते हैं हमारा औषधि वैज्ञानिक है, ठीक है, ऑप्शन सी। आगरा शहर की स्थापना करने वाला व्यक्ति कौन था? तो आगरा की स्थापना हुई थी 1504 में, आगरा शहर की स्थापना, और ये की थी सिकंदर लोदी ने, ऑप्शन डी। सुंदर ढूंगा हिमानी किस जनपद में स्थित है? तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बागेश्वर में सुंदर ढूंगा, और अच्छे खूबसूरत पत्थर यहाँ पे देखने को मिलते हैं ना। अभी कुफनी नदी पूछा गया था आपका, कुफनी नदी, कुफनी नदी यहीं से निकलती है, ठीक है, बागेश्वर में, बागेश्वर में उद्गम होता है। अभी आपका कनिष्ठ सहायक में पूछा गया था। म्यांमार की प्रसिद्ध लोकप्रिय नेता आंग सान सू की किस राजनीतिक दल से संबंधित है? उस समय का बहुत विवाह चर्चा में था ये नाम आंग सान सू की, और ये हमारी रिलेट करते हैं national league for democracy, option C. Shailesh Matiyani का जन्म उत्तराखंड के किस जनपद में हुआ था? तो शैलेश मटियानी का जन्म हुआ था बागेचीना, जहां पर हमारा लाखू उडियार स्थित है, जिसके निकट, तो ये हमारा अल्मोड़ा हो जाएगा ऑप्शन डी। शैलेश मटियानी का वास्तविक नाम क्या था? रमेश चंद्र सिंह मटियानी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, रमेश चंद्र सिंह मटियानी। इसरो के, ये उस समय का करंट अफेयर था, इसरो का जो हमारा पी एस एल वी है, ठीक है, लॉन्च करने वाला, इसके द्वारा कितने उपग्रह उसमें प्रक्षेपित किए गए थे? तो राइट आंसर था इसका ऑप्शन है 31 किए गए थे उस समय। इनमें से कौन सा गढ़वाल के बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं है? तो जो हमारा घुनीगढ़ है बावन गढ़ों में नहीं था, बधानगढ़, देवलगढ़, चांदपुरगढ़, सिंपल से नाम दिए थे आयोग ने। वैसे तो बावन कौन याद कर पाएगा, लेकिन इसमें लॉजिक था क्योंकि इन गढ़ों का जिक्र बहुत से क्वेश्चनों में होता है। बधानगढ़ का युद्ध, देवलगढ़ जो राजधानी बनाई थी हमारे अजय पाल ने, और चांदपुरगढ़ तो प्रारंभिक राजधानी था, तो घुनीगढ़ नहीं था, वैसे इसमें आप इसको गैस कर सकते थे। अगला रीजनिंग का क्वेश्चन था भाई इसमें, ठीक है, तो zero six twenty four sixty, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है की के हिसाब से वो है वन ट्वेंटी, ठीक है, zero six twenty four sixty. है कि गुणक के रूप में आगे बढ़ रहा है इसमें सीरीज आई थिंक, ठीक है, जीरो है देखिए, फिर सिक्स है, ट्वेंटी फोर है, सिक्सटी है, तो आई थिंक इसमें ऐसा कर रहा है जीरो प्लस सिक्स सिक्स, फिर सिक्स से आपका ट्वेंटी फोर हो रहा है, यानी कि प्लस एटीन, ठीक है, ट्वेंटी फोर में ये कर रहा है आपका प्लस थर्टी सिक्स, सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगला जो पद आएगा इसमें नीचे भी जाएंगे तो हम कितना हो रहा है, छः और बारह का अंतर आ रहा है, अठारह और छत्तीस में कितने का अंतर आएगा, अठारह का अंतर आएगा ना। तो अगला जो पद आएगा इसमें उसमें कितने का अंतर आना चाहिए आपका, छत्तीस और आपका सिक्सटी है ना, तो यहाँ पर आपका सिक्सटी प्लस सिक्सटी का अंतर आना चाहिए, ठीक है। अठारह के बाद क्योंकि कितने का, अठारह से चौबीस का अंतर आएगा, छत्तीस में अगर चौबीस जोड़ते हो तो साठ हो जाता है, साठ ऊपर दिया हुआ है, साठ में अगर साठ जोड़ता हूँ तो मैं एक सौ बीस होगा इसका आंसर, ठीक है, एटी सिक्स का सी हो जाएगा इसमें, ठीक है, ऐसे पकड़ गए। दिल्ली के मुगल राजकुमार सुलेमान शिकोह को किस गढ़वाली राजा ने शरण दी? तो ये बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, पृथ्वीपति शाह ने दी। जल्लीकट्टू किस राज्य का पारंपरिक खेल है? बहुत विवादों में रहा था ये खेल, ठीक है, पशुओं के साथ क्रूरता संबंधित इसमें काफी पेटा का वो रहा था इन्वॉल्वमेंट, एंड ये तमिलनाडु का है जल्लीकट्टू, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, तमिलनाडु। निम्न में से गलत युग्म कौन सा है? तो गलत युग्म बताना है आपने। तो एक तरफ नाम दिए गए, दूसरी तरफ उनसे संबंधित प्रोफेशन दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा चंद्रप्रभा एतवाल, माउंटेन गोट पर्वतारोही सही है, उन्मुक्त चंद क्रिकेटर है सही है, एकता बिष्ट क्रिकेटर है सही है ये भी, बचेंद्री पाल निशानेबाजी गलत है, पर्वतारोही है बचेंद्री पाल भी, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में किसने कहा था कि यह तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न तो प्रथम न ही राष्ट्रीय न ही स्वतंत्रता संग्राम था? यानी कि अठारह सौ सत्तावन का जो रेवोल्यूशन हुआ था ना, इसके बारे में किसने ये बोला था? ना तो ये हमारा पहला था, ना ही ये राष्ट्रीय था और ना ही ये स्वतंत्रता संग्राम था। ये स्टेटमेंट दिया था आरसी मजूमदार ने, ऑप्शन सी। कठिन क्वेश्चन था भाई ये, देखिए ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है वो। गढ़वाल में स्थित अजयपाल का राजभवन किस वर्ष भूकंप के कारण क्षतिग्रस्त हुआ? तो आप सभी को पता होना चाहिए गढ़वाल में जो भयंकर अकाल पड़ा सत्रह सौ पिचानवे में पड़ा और गढ़वाल में जो भयंकर भूकंप आया अठारह सौ तीन में आया। तो लॉजिक है इसी भूकंप में समाप्त हुआ होगा अठारह सौ तीन वाले में, ऑप्शन सी। किस वर्ष नैनीताल में भारी भूस्खलन हुआ था? तो भारी भूस्खलन हुआ नैनीताल में अठारह सौ अस्सी में, ठीक है, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, ऑप्शन ए। भारत में नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो नीति आयोग की स्थापना हुई थी national institution for transforming India एक जनवरी 2015, ऑप्शन ए सही है। कुमाऊं परिषद का गठन किस वर्ष हुआ था? देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ कुमाऊं परिषद से क्वेश्चन बनेगा, कुली बेगार से क्वेश्चन बनेगा, उसके अलावा बहुत से टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चन बनाता है आयोग, ठीक है। तो इनको आप अच्छे से देख कर जाएं। कुमाऊं परिषद के जितने अधिवेशन है कहाँ पे हुए थे, क्या उसमें प्रस्ताव लाए गए थे। तो कुमाऊं परिषद का जो मूल स्थापना का उद्देश्य था वन समस्याओं के लिए बनाया गया था, क्षेत्रीय संगठन था। और कुमाऊं परिषद का गठन हुआ था, राइट आंसर इसका 94 का 1916, ऑप्शन सी।
रमेश 21 अक्टूबर को पैदा हुआ, वह श्याम से 9 दिन छोटा है, ठीक है। इस वर्ष महात्मा गांधी जी का जन्मदिन मंगलवार को होगा, तो श्याम जन्मदिन किस दिन मनाएगा? देखिए भाई बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। गांधी जयंती आप सभी को पता है 2 अक्टूबर को होती है, तो 2 अक्टूबर को क्या बार था? मंगलवार था, है ना। देखिए क्वेश्चन कितना घुमाया आपको कंफ्यूज करने के लिए। 2 अक्टूबर को मंगलवार था, ट्यूसडे था। अगला मंगल कब आएगा? 9 अक्टूबर को। अगला मंगल कब आएगा? 16 अक्टूबर को, ठीक है। सात सात दिन हम प्लस कर रहे हैं। अगला म, म, जो ट्यूसडे कब आएगा वो 16 7 23 को। 23 को मंगल होगा, तो उससे 2 दिन पहले कौन सा बार होगा? संडे होगा, यानी कि रमेश अपना बर्थडे मनाएगा रविवार को, ऑप्शन सी, ठीक है। बहुत सिंपल था क्वेश्चन, लेकिन कितने कैसे इसमें घुमा दिया गया देखिए क्वेश्चन में, ठीक है। सी होना चाहिए ना इसका सही उत्तर। या एक बार फिर से करके देखें इसको, थोड़ा कंफ्यूज लग रहा है मेरे को भी। वह श्याम से, अरे श्याम का जन्मदिन पूछा जा रहा है यार इसमें, ठीक है, रमेश का नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है। चलिए फिर से करते हैं। देखिए रमेश 21 अक्टूबर को पैदा हुआ है और श्याम से 9 दिन छोटा है, तो 21 प्लस 9 यानी कि श्याम 30 अक्टूबर को पैदा हुआ है। तो यहाँ पर श्याम का जन्मदिन पूछा जा रहा है ना, तो 30 अक्टूबर का दिन निकालना हमने, क्या होगा। तो 2 अक्टूबर को क्या था हमारा? मंगल था। उसके बाद 9 अक्टूबर को मंगल हो जाएगा, फिर 16 अक्टूबर को मंगल हो जाएगा, फिर उसके बाद हमारा 16 7 23 को मंगल हो जाएगा, फिर उसके बाद 30 अक्टूबर को मंगल हो जाएगा, ठीक है। तो 30 अक्टूबर को तो मंगल आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं ही इसमें क्वेश्चन में क्या हो गया, मैं रोटेट हो गया हूँ क्वेश्चन में, माफ़ कीजिए दोस्तों, मेरा देखिए यहाँ पे थोड़ा घूम गया दिमाग। देखिए 30 अक्टूबर क्यों होगा, बाद में थोड़ी पैदा होगा श्याम, पहले होगा ना, 9 दिन बड़ा है तो। अगर 21 को रमेश पैदा हो रहा है तो श्याम इससे 9 दिन पहले पैदा हुआ, यानी कि 12 अक्टूबर को पैदा हुआ होगा। तो 2 अक्टूबर को मंगलवार था, तो अगला मंगलवार कब होगा? 9 अक्टूबर को, ठीक है। तो 10 अक्टूबर को बुधवार होगा, 11 अक्टूबर को गुरुवार होगा और 12 अक्टूबर को शुक्रवार होगा। तो यानी कि क्वेश्चन का आंसर होगा शुक्रवार, ठीक है। समझ पाए ना क्वेश्चन को। सिंपली देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है, रमेश 21 अक्टूबर को पैदा हुआ और श्याम से वो 9 दिन छोटा है, यानी कि श्याम उससे 9 दिन पहले पैदा हुआ होगा पहले, तो 9 दिन पहले पैदा हुआ है, यानी कि 12 अक्टूबर को पैदा हुआ होगा। और गांधी जी का बर्थडे 2 अक्टूबर को सभी लोग जानते हैं, उस दिन मंगलवार था। तो 2 तारीख को अगर मंगलवार था तो 12 को कौन सा दिन होगा, ये पूछा जा रहा है। तो 2 से 9 को हमारा अगला मंगलवार आएगा, 10 को बुधवार, 11 को बृहस्पति या गुरुवार और 12 को शुक्रवार, ठीक है। देखिए ऐसे ही घूमता है दिमाग, ठीक है, एग्जाम में तो थोड़ा ध्यान से करिए क्वेश्चनों को, जल्दीबाजी में ऐसे क्वेश्चन हमेशा गलत होते हैं। केदार मंडल पर ललितादित्य मुक्तापीड के आक्रमण की जानकारी किससे प्राप्त होती है? तो ललितादित्य मुक्तापीड हम जानते हैं कश्मीर के राजा थे और उनके केदार मंडल पर आक्रमण की जानकारी हमको मिलती है कौन से ग्रंथ से? तो राइट आंसर था इसका ऑप्शन ए, राजतरंगिणी, कल्हण ने लिखी है जो। भारत में जो सहज नीति का निर्धारण है किस देश के अनुभव पर ये हुआ था? तो सहज आपको पता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, और इसका निर्धारण हमारा हुआ था ऑप्शन बी चाइना के अनुभव पर, ठीक है, ऑप्शन बी चाइना।
किस वर्ष वन अनुसंधान संस्थान देहरादून ने अपनी स्थापना के सौ वर्ष पूर्ण किए? तो वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1906 में हुई थी एफआरआई की। तो सौ वर्ष कब होंगे? 2006 में, ऑप्शन बी। जाह्नवी नदी निम्न में से किस मुख्य नदी से संबंधित है? तो जाह्नवी नदी किसकी सहायक नदी है? जाह्नवी नदी, ठीक है, जाड़ गंगा, जाह्नवी नदी ये रिलेट करती है किससे? हमारी भागीरथी से, ऑप्शन डी। और जाह्नवी नदी के आसपास ही एक प्लेस है उत्तरकाशी में, लंका नामक प्लेस, इस चीज का भी ध्यान रखें। लंका जो प्लेस है कहाँ पे है? उत्तरकाशी में है, ठीक है। किस प्रकार की मुहरें सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया के मजबूत रिश्तों को बताती है? यानी कि कौन सी यहाँ पे जो हमारे मुहरें हैं वो क्लियर करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया के सभ्यता के बीच रिलेशन थे। तो ये इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन ए, बेलनाकार, ठीक है। तो बेलनाकार जो मुहरें हैं वो क्लियर करती हैं। ओके, तो दोस्तों ये था वीपीडीओ एग्जाम 2018, ऐसा पेपर आया था। और बाकी दोस्तों देखिए इसी तर्ज पे, इसी पैटर्न पे हमारे पेपर हैं सभी, इसलिए मैं बोलता हूँ 50 ग्रुप टी ग्रुप सी के जो पेपर है हमारे एप्लीकेशन के स्टोर पे, इनको आप सॉल्व कीजिए, बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा। और जिन लोगों ने इसमें पहले इनरोल कर लिया था, क्योंकि ये दो महीने पहले ये लॉन्च हो चुके थे पचास ग्रुप सी प्रैक्टिस सेट, तो उन लोगों के लिए आज हमने यहाँ पे लॉन्च कर दिए हैं आपका जो इलेवन ग्रुप सी प्रैक्टिस सेट है, ठीक है। तो इन पेपर को भी आपने ज़रूर देख लेना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको भी आप देख लीजिएगा और इनरोल कर लेना है इसमें, ठीक है। तो इक्कीस नवंबर से, यानी कि दो दिन बाद आपको, यानी कि संडे से, इक्कीस नवंबर को संडे है ना, ठीक है, तो संडे से आपको ये पेपर मिलने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद कंटिन्यू जब तक ग्यारह पेपर खत्म नहीं होंगे, डेली मिलेगा आपको रोज़ दस बजे सुबह, ओके। तो इसको भी आप फॉलो कर लेना। So thank you for watching guys. हमेशा की तरह जाने से पहले आपको बोलना चाहूँगा, हमारी वेबसाइट है फ्री वाली, इसको भी फॉलो करें, हिमवंती यूके डॉट कॉम। यहाँ पे आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे उत्तराखंड Gk के, सामान्य हिंदी के, और वेरियस कंटेंट मिलता है उत्तराखंड का और ग्रुप सी एग्जाम्स का। और अपने जीवन में दोस्तों आप लोगों ने एक पेड़ लगाना है और लोगों को भी अवेयर करना है, क्योंकि देखिए पर्यावरण रहेगा तभी हमारा वजूद रहेगा। So thank you for watching, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड, शुभ रात्रि दोस्तों।